हलो फ्रेंड स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल कप्सी में रिचार्चर में फ्रेंड मैं आज आपको बताना जा रहा हूं बेस्ट मेंकेनिकल सैप के बारे में दोस्तों जो सब से पहले मैं अपने आप के अंदर चलता हूं जिससा आपका नाम है मेंकेनिकल इसको प्रिक करने का बा capabilities आपको फु एर तक का पुरा चाप्टर दिया हूए दोस्तों फॉर्थ wes में केनकल यंजिनियरिंग डफ्रैन सिर्चुह फ्रट नफ फ्र Cristock इंऄ bathtub एस परकार से極त चैप्टर देए धिस्तोर इसके अंदर क्लिक करते हैं फिलिक रने के वाद देखिए दोस्तोर से तरफ CCTV में गिया घरी हो बहुंद नंघ कैने spacesında can पहला जेट प्रीज 파 अब्त नेसेन किबारे में पूरा बताया गाया मकीव की काता हूं दूसेडसों इसम्य हं बफ़त तन यंअचियн अध्तिने पृब शेल के जेनले मजब दिया हुआ है इसम्य जाहिए बाठेश है तो अको carbon दिए गया है धर्मो डानीम पुरा गया हूद कर रोलिक मेशिन दिया हूब अपई डिया गया है और को वासिंगी दिए गया है है जो कि इंजिणीर्ख का बहुत ही बेस्ड पार्ट रिदू सबसंतो है ! दोस्तों रोबो एथेलिक दिया गया है कि पाइप इंजिनियरिंग का पुरा डिटेल से बताया गया दोस्तों इसके बाद बैक आता हैं दोस्तों बैक आने का बाद हुँ है यहीु तदो दोस्तो एनिमेशन दिया गया डिसकर्सन सट्राइब फॉर्मूला है इकना इंजीनिरिंग ये इसमने दोश्का इसम पूरा से चलता हैं देखें दोस्तों पुरा बताया गया है Engineering Stage Applied Force Initial Course Section Area बैक आता है दोस्तों बैक आने का बाद देखें दोस्तों दोस्तों वीडियो वीडियो में किलिक करेंगें तो आप इस चैप्टर में कोई भी प्रोलम्स होगा डिपनेशन पढ़कर इस वीडियो में आप समझ सकते हैं देखें दोस्तों पूरा यह अच्छ ती कैसे बताया गया है समय सेमिय आउटोमोमेटिक टांसमिशन का बारा में बताया गया है प्लोड कारियेटिक से बताया गया फिर दोस्तों डिसकेशन दिया गया है ग्रूप डिसकेशन दिया गया है ग्रूप डिसकेशन मौके के जगा ग्रूप डिसकेशन मौके करने के बाद देकि दोस्तों इसमें जेनरल डिसकेशन दिया हो गया है अस्तरेंट आप माटेरियल दिया गया है ड्राइंग पुरा discussion बताया गया दोस्तों जो कि interview question के लिए बहुत ही best हता है जोस्तों इसमें देके dictionary दिया गया ब्यमी के अंदर जितने भी meanings है इसका पुरा details बताया गया दोस्तों absolute हमें data के बारें बताया गया आफ्टर कुलिंग देके दोस्तों इसमें पुरा dictionary का details बताया गया जो कि ब्यमी में बहुत important है important charts दिया गया दोस्तों फिर get mcq question दिया गया दोस्तों get के लिए बहुत engineering के लिए बहुत ही important question है आपर दिया गया answer की question दोनों सहीत में दिया गया है दोस्तों तेके get 2016 में आया हुआ question है जो की बहुत ही best है दोस्तों इसमें पुरा guest question भी दिया गया है दोस्तों applications दिया गया है interview दिया गया है HR round का फिर back आता है दोस्तों फिर आपको ले चलते हैं दूसरे आप में दोस्तों mechanical study all-in बन यह बहुत ही best type है दोस्तों इसका डिमेरिट यह है कि इसमें advertisement बहुत ही ज्यादा आती है जैसे देखे accepted टॉप 15 इसमें पूरा share दिया गया है दोस्तों mechanical engineering का देखे दोस्तों इसमें पूरा फोर दिया तका mechanical engineering का share दिया हुआ है जब इस आप एक सीट पर क्लिक करेंगे तो इसके अंदर आपको 10 questions दिखाए देंगे दोस्तों इस परकार से इसमें बहुत सारी स्टेट है दिया गया है जो कि फोर दिया तक कि student के लिए बहुत ही important है देखे दोस्तों इसमें environment का बहुत ज्यादा problem है इसलिए आप लोग net off करके study करें बहुत ही best type है दोस्तों फिर बैक आता हूं देखे दोस्तों फिर इसमें भी dictionary दिया गया है एक्चर राउंड देखे बहुत ही important है दोस्तों इस चार राउंड जो कि interview question के लिए इसमें बहुत ही देखे दोस्तों गोश्ट कॉंफिडेंस दिया गया है ओवर कम नर्भासनेस दिया गया जो कि बहुत ही important है दोस्तों एचार राउंड के लिए देखे दोस्तों इसमें बहुत ही इस चार राउंड के लिए इंपोर्टन डेटैल के बारें बताये गया है इंटर्व्यू डे tips देखे दोस्तों यह first day का interview का tips बताया गया दोस्तों फिर बैकाता हूं बैक आने का दोस्तों जैके इसमें important set from books इसमें book का total shared दिया हुआ है दोस्तो पेज नमर बन पर क्लिक करते हैं दोस्तो जैके पुरा explained दिया हुआ second law of thermodynamics how do you measure temperature of देखें दोस्तो इसमें invertagement का बहुत ज्यादा problem है इसलिए अपने data को आप करके study किरें बहुत ही बेस्टेप है दोस्तो how do measure temperature in a wave bulb termometers what is welding moment देखें दोस्तो इसमें mechanical study का बहुत ही अच्छा explanation दिया गया अच्छ दोस्तो इसमें mcq question बहुत दिया गया है सबसे बेस्ट है दोस्तो इसका picture कि इसमें structure बहुत ही detail में예요 को दिया गया और जो की mechanical engineering के लिए बहुत ही important है जो दोस्तों इसमें question by state दिया गया है जो कि MCU Q question में बहुत ही बेतरीन तरीके से बताया है इसमें question state no.1 इस पर क्लिक करता हूं दोस्तों तो इसमें पूरा ही बताया गया है डिटेल से भार्टी में एक इनकल इंजिनियरिंग देकि अंसर दिया गया है फिर what is different between technology and engineering दोस्तों इस में बहुत ही एक शिट के अंदर a maximum 10 question दे गए है दोस्तों इस पर कास्स में बहुत ही detail से बताया गया दोस्तो आप से से कहें इसमें लेवन में ले चलता हूं गये दोस्तों इसमें electrical motor के बारे में पूरा डिटेल से बताया गया जो कि इसके अंदर भी maximum 10 question है जोसे इस फोर्त यह तके स्टूडेन के लिए बहुत ही बेस्ट है दोस्तो थैंक्यो दोस्तो मैं इस आप का डिस लिंक अपने डिस्क्रिप्चन में दे दूंगा